STF और मुझहपरपूर पुलिस को बड़ी काम्यावी मिली है पुलिस ने एक ए 47 राइफल कार्थूस के साथ तीन अपराधियों को गिरफतार किया है बता जा रहा है कि STF मुझहपरपूर पुलिस के जॉइंट ऑपरेशन में गुप्त सुचना के आधार पर मुझहपरपूर जक्सन के बाहर रेट किया गया दो अपराधियों को राइफल के बट और लेंज के साथ गिरफतार किया गया इनकी निसेंदेही पर फाकुली के मलकौनी गाउं में रेट की गई देव मनी नामव व्यक्ति के घर पर पुलिस ने रेट कर उससे पूछताच की उसके घर के बाहर खाली जगह से एकी 47 एसल्ट राइफल और पांच दिंदा कार्तूस बरामत किया गया है इस मामले में तीनों लोगों की गिरफतारिक की गई है विकास, सत्यम और देव मुनी से पुलिस ने पूछताच की इस सम्मद में मुझहपरपूर एसपी राकेश कुमान ने बताया कि एक सूचरा मिला था कि दो व्यक्ति मुझहपर पेश्टेशन पर साइट के तरफ से आया है जिनके हाथ में प्रतिबंदित हत्यार है सूचरा के अधार पर एस्टिएप की टीम ने छापे मारी कर दो व्यक्ति को प्रतिबंदित राइफल के बट के साथ गिरफतार किया गिरफतार अपराधी के निसान देही पर फकुली थाना च्छतर के मलकाउनी से एक सक्स को गिरफतार किया गया और पूझताच के राइफल के बचा समान को बड़ा मत किया गया साथ माई दोहजार चॉड़िस को लिहार स्टिएप की स्पेसर टीम और मुझभफर पुलिस और जो मुझभफर पुलिस की डियू इनिट है एक जॉइन ऑप्रेशन किया गया है इसमें इंपुट प्राप्थ हुए था कि साथ तारी को सुबह सुबह लगबग धाई से तीन वज़े की बीच में दो व्यक्ति है जो इस्टेशन के बाहर है और साइट ट्रेल से वापस आये हैं और उनके पास में प्रतिवंदित अतियार होता है जो एक फॉर्टी सेवन असौल ट्राइफल है उसके कुछ पार्स है इस सुचना के आधार पे टीम ने रेट की इस्टेशन के बाहर में और वहां से दोलों की गिरिफ्तारी की गई जिसमें से एक व्यक्ति का नाम विकास है और दूसरे का नाम सक्त्यम है जब इन तीनों को सर्च किया गया तो इनके पास से उस वेपन से संबंदित जो बट होता है जो पीछे का पार्ट होता है वो मिला और एक दुर्वीन मिली फि जिनके घर पे रेड ही थी उनसे पूस्थाच की गई और देव मुनी की निशान देही के आधार पर उनके घर के पास में एक अबर्नेंट जगह है खाली जगह है जहां से एक एक फॉर्टी सेबन है उसको बरामत किया गया है और पांच राउंड जिंदा कार्थू से इस प हतियार जब किया गया है यह काफी सोफिस्टिकेटिटिटिट है आटोमेटिक राइफल एक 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 बटी सेबने सौल ट्राइफल क्रूप में इसको जाना जाता है और इन टीनों से ही काफी डिटेल पूस्थाच की गई है पूस्थाच के दौरान काफी बातें हम लोग के आई हैं काफी इन-पूस हम लोग को मिले हैं चाहे वो बैकवर्ड लिंकेज कुरूप में हो या फ़रवर्ड लिंकेज कुरूप में हो मतलब यह थियार कहां से लाते थे और करा कहा कहां कि बाता है कि इस एक्टिविटी का कोई बहुत सीरह संपत नहीं है राकि एलेक्शन पहले से homework कर रही थी और यह लगवड पिसले तीन महीने की एक एक्सरसाइज हुई है अपरादी रिकॉर्स हम लोग अभी राप्ट कर रहे हैं देशाम ज़नों से और देशाम जटाथ मोगों के मामले में भी 47 की परामधीर को लेकर जिया रहा है इससे रिलेटेड है अभी अभी इसमें पूछ नहीं हो सकते हैं चुकि इंवेस्टिकेसन नहीं बादेद हो इसलि